हेलो गाइज, आप देख रहे हैं Ft Thoughts. मेरा नाम है रवि कुमार एंड गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप लोग अपने वेबसाइट के लिए, अपने ब्लॉग्स के लिए बहुत ही आसानी से मात्र पांच मिनट में 2000 वर्ड से लेके 3000 वर्ड्स तक के आर्टिकल बहुत ही आसानी से सिंगल क्लिक में जनरेट कर सकते हैं। सो अगर आप लोगों को इस ट्रिक के बारे में जानना है सो आप लोगों को सिर्फ इतना करना है कि ये पूरी वीडियो देखनी है। अगर आप लोग पूरा वीडियो देखते हैं, सारे स्टेप्स को एज it is follow करते हैं जैसा मैं आप लोगों को बता रहा हूं, सो आप लोगों को बहुत ही आसानी से अपने ब्लॉग के लिए, अपने वेबसाइट्स के लिए बहुत ही आसानी से 500 से लेके 1000 वर्ड्स, 2000 वर्ड्स तक के आर्टिकल जनरेट कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को 1000 वर्ड तक का आर्टिकल या 2000 वर्ड तक का आर्टिकल मात्र पांच मिनट में जनरेट करके दिखाने वाला हूं। सो गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, सो पूरा वीडियो देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड ऐसी वीडियोस देखते रहने के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो चलिए गाइस विदाउट किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप लोगों को बताता हूं इस अमेजिंग ट्रिक के बारे में। सो गाइस इसके लिए आप लोगों को करना क्या है, सबसे पहले गाइस इसके लिए आप लोगों को यूट्यूब पे आ जाना है और यूट्यूब पे आने के बाद आप लोगों को एक टॉपिक चुनना है जिसपे आप लोग अपना जो आर्टिकल है वो लिखना चाहते हैं। जैसे मैंने लिख दिया how to get more sales on Amazon और आप लोगों को उसके आगे लैंग्वेज लिख देनी है इंग्लिश, क्योंकि गाइस ये जो टूल है वो इंग्लिश सपोर्ट करता है तो आप लोगों को इंग्लिश लिख देना है। अब इसके बाद गाइज आप लोगों को एक वीडियो यहाँ पे चुन लेनी है, उसका ड्यूरेशन जो है वो गाइज ज्यादा से ज्यादा 10 से 15 मिनट का होना चाहिए, तो वो ड्यूरेशन वाली वीडियो आप लोगों को चुन लेनी है। और ध्यान रखना है कि जो उसमें वर्ड्स बोले गए हैं वो सॉफ्टली और बहुत ही आसानी से समझ आ रहे हैं। इसी के साथ साथ जो वीडियो का लैंग्वेज है वो इंग्लिश होना चाहिए। तो इतनी चीजों का आप लोगों को ध्यान रखना है और ये सारी चीजें करने के बाद उस वीडियो को आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइज मैं कोई भी एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूं, जैसे मेरे को ये वीडियो सेलेक्ट करना है तो ये वीडियो मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब गाइज इसके नेक्स्ट स्टेप में आप लोगों को क्या करना है, इसका यूआरएल इस वीडियो का कॉपी करना है और आप लोगों को एक वेबसाइट पे विजिट करना है जो कि यूट्यूब वीडियोस को MP3 में कन्वर्ट कर देती है। तो आप लोगों को YT to MP3 लिख के गूगल पे सर्च कर देना और इस वेबसाइट पे विजिट करके इस वीडियो को MP3 version में डाउनलोड कर लेना है। सो देख सकते हैं जो मेरा फाइल है वो डाउनलोड होने लग गया है। अब इसके बाद आप लोगों को विजिट करना है हैप्पी स्क्राइब डॉट कॉम की वेबसाइट पे। देख सकते हैं हैप्पी स्क्राइब डॉट कॉम ये वेबसाइट का नाम है, इस पे आप लोगों को विजिट कर लेना है गाइज। और यहां से आप लोग M P three, M P three songs को या MP3 audios है उसे आप लोग टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। जो भी उसमें बोला जाएगा वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसकी मदद से आप लोग 2000 से लेकर 3000 वर्ड्स तक के आर्टिकल को जनरेट कर सकते हैं अपने ब्लॉग या अपने वेबसाइट्स के लिए। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे अपना अकाउंट बनाना है। तो गाइज यहाँ पे अकाउंट आप लोग बना सकते हैं। देख सकते हैं मैंने बहुत सारे अकाउंट्स बना के बहुत सारे आर्टिकल्स यहाँ से जनरेट किए हुए हैं। अब इसके बाद गाइज जैसे ही आप लोग अपना अकाउंट यहाँ पे बना लेंगे तो इसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइज, दो ऑप्शंस आप लोगों को मिलेंगे, ट्रांसक्रिप्शन या सबटाइटल्स। तो आप लोगों को ट्रांसक्रिप्शन वाले बटन पे क्लिक कर देना और इस बटन पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोगों ने जो MP3, MP3 जो ऑडियो आप लोगों ने अभी डाउनलोड की थी, इसे यहाँ पे सिंपली अपलोड कर देना है। सो देख सकते हैं मैंने दो वीडियोस या दो ऑडियोज यहाँ पे अपलोड किया है, तो कोई भी एक मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। देख सकते हैं how to start your blog वाले जो ऑडियो था उसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और इसे यहाँ पे सिंपली अपलोड होने दूंगा। अब गाइज जैसे ही ये ऑडियो अपलोड हो जाता है तो इसके बाद गाइज ये जो भी इस वीडियो में या जो इस ऑडियो में बोला गया होगा वो टेक्स्ट के फॉर्मेट में हमारे सामने आ जाएगा। और आप लोगों को ध्यान रखना है जो इंग्लिश वाला लैंग्वेज है वो इंग्लिश में ही होना चाहिए। इसके बाद ट्रांसक्राइब के बटन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पे देख सकते देख सकते हैं कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स आप लोगों को देने। तो यहाँ पे जो जो ऑप्शंस मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ वो आप लोग एज it is select कर लीजिएगा। देख सकते हैं आप लोग इसमें कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, वैसे कोई मैटर नहीं करता। तो यहाँ पे कुछ भी आप लोग लिख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल कुछ भी लिख दिया और सिंपली कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर दिया। अब गाइज ये पूछ रहा है आप लोगों को किस लिए इसे यूज करना है, तो यहाँ पे content publishing, videos production, podcast production, content archiving and quality research है। तो यहाँ पे मैंने अपना जो भी ऑप्शन था उसे सेलेक्ट किया और देख सकते हैं तीन मिनट का वक्त ये मांग रहा है, बट तीन मिनट से पहले ही ये जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे ही ये कंप्लीट होता है तो मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि रिजल्ट्स कैसे आए। सो देख सकते हैं गाइज अब जो हमारा वीडियो था वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो चुका है। अब सिंपली आप लोगों को क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और आप लोग देखेंगे कि 2000 वर्ड तक का आर्टिकल हमने जनरेट कर लिया है मात्र पांच मिनट के अंदर। और गाइज ये जो आर्टिकल है वो 100% प्लेगराइज्ड फ्री है। अगर इसे किसी ने इस तरीके से पहले यूज नहीं किया होगा तो ये 100% प्लेगराइज फ्री है और आप लोग इसे अपने ब्लॉग पोस्ट में यूज कर सकते हैं। और मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ गाइज ये कितने वर्ड का है। तो आप लोगों को मैंने कहा था कि मैं 2000 वर्ड तक का आर्टिकल जनरेट करके दिखाऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे पेस्ट किया और अगर आप लोग देखें तो 1990 वर्ड्स तक का आर्टिकल हमने जनरेट कर लिया है मात्र पांच मिनट में। सो आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं। आप लोगों को करना सिर्फ इतना है कि पूरी वीडियो आप लोगों ने देखी, सेम एज it is आप लोगों को सारे स्टेप्स को फॉलो करना है और आप अपने ब्लॉग के लिए इतने वर्ड्स तक के आर्टिकल जनरेट कर सकते हैं। सो गाइज I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा जिसमें मैंने आप लोगों को ये सारी चीजें बताई। गाइज अब यहाँ पे जो थोड़ी थोड़े चेंजेस आप लोग करना चाहें वो कर सकते हैं। आप लोगों को पहले ये जनरेट करने के बाद अच्छे से पढ़ना है, जहां पे आप लोगों को लगता है चेंज करने की जरूरत है उसे चेंज करना है। एज it is आप लोगों को कॉपी पेस्ट नहीं करना है, इसमें भी थोड़ा आप लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी। अब ये सारी चीजें करने के बाद आप लोग इसे यूज कर सकते हैं अपने ब्लॉग के लिए, अपने वेबसाइट के लिए। So guys I hope video पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा एंड ऐसी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then good bye.